पापा,
आओ बेटी,
पापा, पापा, आप मुझे माफ कर दीजिए। आप तो सिर्फ ऊपर से सख्त हैं, अंदर से तो आप वही पुराने पापा हैं।
हम तुम्हारे पापा हैं बेटी, हमेशा तुम्हारी भलाई की ही सोचते हैं। ये सुबह सुबह कहाँ गई थी?
श्याम से मिलने, उसे ये कहने कि आपने हमारी शादी मंजूर कर ली है।
जाने से पहले हमसे पूछ लिया होता तो तुम्हें पता चल जाता कि ये सब झूठ है।
क्या आपने चाचा से झूठ बोला?
हाँ, श्रीकांत को दिल्ली भेजने के लिए मुझे ये झूठ बोलना पड़ा, क्योंकि वो अगर यहां रहता तो कुछ ना कुछ बखेड़ा करता। उसके वापस आने से पहले तुम्हारी शादी ठाकुर अमर सिंह के साथ हो चुकी होगी।
पापा, आप ऐसा नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते।
एक बेटे की जिद और शराबी भाई की इल्तिजा के आगे हम अपने आन बान मान मर्यादा को नीलाम नहीं कर सकते। तुम्हारी शादी ठाकुर अमर सिंह के साथ ही होगी।
मैं मर जाऊंगी लेकिन ये शादी नहीं करूंगी।
हमने जो कह दिया वो पत्थर की लकीर है।
आपकी पत्थर की लकीर मेरी किस्मत की लकीर नहीं बन सकती पापा। मैं भी एक ठाकुर की बेटी हूँ, मुझ में भी ठाकुरों का खून है, ये मत भूलिए आप। हाँ, मैं बदतमीज हूँ क्योंकि मैंने आपके हुक्म को चुनौती दी है, और आप तमीज वाले हैं क्योंकि आपने हर कदम पर मुझे आंसू और तमाचों की दौलत दी है। इन आंसू और तमाचों को ठाकुरों की दीवारों पर हथियारों की तरह टांग देना चाहिए, ताकि एक बाप की दरिया दिली और बहादुरी का सबूत रहे।
राधा बेटी, दरवाजा खोलो। राधा बेटी, लो बेटी, जोड़ा पहन लो।
मैं ये नहीं पहनूंगी।
क्यों नहीं पहनोगी?
मेरी शादी हो चुकी है पापा, अपने पति के होते हुए मैं दूसरी शादी कैसे कर सकती हूँ?
क्या बकती हो?
आपके सामने ही तो श्याम ने अपने खून से मेरी मांग भरी थी। क्या श्याम का खून उस सिंदूर से सस्ता है जो अमर सिंह की हवेली से आने वाला है?
देखो बेटी, किसी का गंदा खून मांग में भर लेने से शादी नहीं होती। उसके लिए अग्नि के साथ फेरे लेने पड़ते हैं। और तुम अच्छी तरह जानती हो, हमने अंबर सिंह को वचन दे दिया है, तुम्हारी शादी उसी के साथ होगी।
मैं ये शादी नहीं कर सकती, मैं ये शादी नहीं कर सकती।
अगर तुम्हारा यही फैसला है तो ठीक है।
जेल जाकर उस हरामजादे श्याम को भून डालो और उसके घर को जलाकर राख कर दो।
नहीं पापा, आप ऐसा नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते।
तो फिर फैसला तुम्हारे हाथ में है। तुम्हें श्याम की जिंदगी चाहिए या मौत।
राधा, तू नहीं तो श्याम नहीं, तू नहीं तो श्याम नहीं।
श्याम, हाँ तू ठीक कहता है, राधा तो श्याम की जान है। अगर मैं मर गई तो श्याम भी मर जाएगा। मैं क्या करूं, मैं क्या करूं? मैं उस तक नहीं जा सकती, उसे अपना हाल नहीं बता सकती। मैं क्या करूं?
ओम मंगलम भगवान विष्णु, ओम मंगलम गरुड़म ध्वज, ओम मंगलम पौंडरीकाक्षाय मंगलाय तनोहरे स्वाहा।
नमस्ते, आइए बाबा।
कन्या को बुलाइए। ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। ओम गजानन भूत गणादि सेवितं कपित्थ जम्बूचारो भक्षणं उमासुतं शोक विनाशकारकं नमामि
बैठ जा बेटी, बैठ जा। राधा बैठ जाओ।
एकदंतो
बेटी,
बेटी, अगर हो सके तो अपने पापा को माफ कर देना। <laughs> माफी किस बात की माँ, आप लोगों ने कोई कसर नहीं छोड़ी। एक लाश को सजाने में फर्क इतना ही है कि इसकी चिता बरसों बाद जलेगी। राधा,
ये फूल नहीं मेरे अरमान हैं जिनसे हमारी सुहाग से सजाई गई है। क्या आप मेरे अरमानों को आपके कदम चूमने का मौका नहीं देंगी? या इन फूलों से कोई गुस्ताखी हुई हो तो हुक्म कीजिए, हम इन फूलों को जरूर सजा देंगे।
गुस्ताखी इन फूलों से नहीं हुई ठाकुर साहब, लेकिन गुस्ताखी आपसे हो सकती है अगर आपने हमें छूने की कोशिश की तो।
<laughs> अगर आपको छूना गुस्ताखी है तो ये रात जिसकी मुंतजिर है वो एक गुनाह होगा।
जी हाँ, वो एक गुनाह होगा।
अब इस गुनाह की सजा भी सुना दीजिए।
सजा तो मुझे मिली है ठाकुर साहब।
ये आप क्या कह रही हैं?
ये शादी मेरी मर्जी नहीं, मजबूरी थी। मैं आपको अपना पति नहीं मानती।
नहीं नहीं, अगर ये मजाक है तो बहुत गंदा मजाक है, और ऐसा मजाक मैं अपने ख्वाब में भी बर्दाश्त नहीं कर सकता।
ये मजाक नहीं है ठाकुर साहब, नहीं। मैं तन मन से किसी और को प्यार करती हूँ, किसी और को।
मगर अग्नि को साक्षी मानकर फेरे तो आपने मेरे साथ लिए थे।
वो फेरे कभी पूरे नहीं हुए। ये अग्नि साक्षी है, वो फेरे कभी पूरे नहीं हुए।
ये कैसा इम्तिहान ले रही है मेरा?
आपके लिए तो ये सिर्फ इम्तिहान है, मगर मेरे लिए सजा है मौत। ये सुहाग की सेज नहीं, आग की सेज है। चिता है मेरी ये।
बस बस कीजिए। एक पूरी उम्र ढूंढने के बाद तो आप मिली थी। आपसे मिलने के बाद मुझे पता चला कि मैं सच में क्या ढूंढ रहा हूं। और आज जब मुझे ऐसा लगा कि मुझे सब कुछ मिल गया, मेरा सब कुछ छिन गया।
आप पुरुष हैं, ताकतवर हैं, अपना हक जताकर आप कुछ भी छीन सकते हैं, मगर याद रखिएगा, आपको मेरी लाश के सिवा कुछ नहीं मिलेगा।
छीनना अंबर सिंह की फितरत नहीं, जीतना उसकी आदत है।
पूजा कर ली तुम दोनों ने?
हाँ मां, ये लो प्रसाद।
आज तक तूने मुझसे कभी झूठ नहीं बोला और अब ये दूसरा झूठ बोल रहा है।
क्या बात कर रही हो मां? कैसा झूठ?
एक झूठ वो सुहाग रात जो कि कभी हुई नहीं, और दूसरा झूठ ये पूजा का प्रसाद, पूजा जो तुम दोनों ने की ही नहीं। मुझे तो पहले ही शक हुआ था। ये कौन सा राज है जो तू मुझसे छुपाना चाहता है और क्यों छुपाना चाहता है? जब तू शादी करके आया था तो तेरा चेहरा कितना खिला खिला था, ये रात भर में अचानक क्या हो गया?
कुछ नहीं हुआ।
मुझे बताना ही पड़ेगा। क्या इसने कुछ किया?
मैंने कहा ना मां, कुछ नहीं हुआ।
अगर कुछ नहीं हुआ तो तेरी आवाज में ये तलखी कहां से आई?
मां तुम तो बस खामोखा कुछ ना कुछ बोलती रहती हो। इस घर से तो जंगल अच्छा है।
अंबर, बोल, मेरा बेटा तेरा पति नहीं है।
नहीं है,
नहीं है। बोल, चरित्रहीन, बोल, मेरा बेटा तेरा पति नहीं है।
नहीं है, नहीं है।
बोल, बोल, नहीं है।
बड़ी माँ जी, बहू रानी के चाचा जी आए हैं।
चाचा जी, चाचा जी, चाचा जी,
बहू रुको।
चाचा,
राधा, राधा, मेरी गुड़िया, बेटी, बेटी ठीक तो हो ना?
चाचा,
राधा, आपके यहां यह कौन सी रस्म है जिसमें नई नवेली बहू को ऐसे तोहफे दिए जाते हैं?
और आपके यहाँ की ये कैसी रस्म है जिसमें एक नई नवेली बहू अपने पति को पति मानने से इनकार कर दे? ऐसी बदचलन और बेशरम लड़की हमारे गले मरकर आप यहाँ किस मुंह से आए हैं?
अगर राधा बदचलन और बेशरम है तो गंगा पतिता है। और यह मत समझिएगा कि हम लड़की वाले हैं इसलिए आप जो भी कहेंगे हम बर्दाश्त कर लेंगे। अरे अरे हमने तो फूलों को भी ये इजाजत नहीं दी थी कि वो हमारी बेटी पर कोई गुस्ताखी करे।
बहू तुम अंदर जाओ।
राधा कहीं नहीं जाएगी।
आप यहाँ हमारा अपमान करने आए हैं।
मैं यहां राधा को लेने आया हूं।
हमारे यहाँ एक बार बहू घर की चौखट के अंदर आ जाए फिर उसकी अर्थी ही बाहर जाती है।
अर्थी तो निकलेगी इस चौखट से, मगर एक नहीं सैकड़ों। ये ठाकुर श्रीकांत की प्रतिज्ञा है।
क्या बात है मां?
बहू के चाचा अपनी भतीजी को लेने आए हैं।
ठाकुर साहब, शादी के बाद आपका आशीर्वाद लेने का मौका ही नहीं मिला।
जीते रहो बेटे।
आप राधा को क्यों ले जाना चाहते हैं?
इसकी वजह आपकी माता जी ने राधा के बदन पर जगह जगह अपने हाथों से लिख दी है। लीजिए, पढ़ लीजिए। देख लिया आपने?
मां।
चलो बेटी,
कहाँ ले जाएंगे आप मुझे चाचा जी? वही जहां से मेरी अर्थी निकली थी।
अगर तुम्हें उस घर में रहना पसंद नहीं तो हम कहीं और जाके रहेंगे बेटी। तेरा चाचा इतना गया गुजरा नहीं कि तेरा पेट नहीं भर सके।
नहीं चाचा, अब राधा यहां से निकलेगी तो अपने श्याम में खो जाने के लिए।